हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? मैं हूं किशोर तेजवानी, आप लोगों का मैथमेटिक्स मेंटर। स्वागत करता हूं आपका आप ही के अपने Magnet Brains में, जो प्रोवाइड करता है 100% quality of free education kindergarten से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक। अगर आप लोग cbse बोर्ड से ना, तो आप लोगों के लिए तो Magnet Brains का इंग्लिश मीडियम चैनल है, लेकिन अगर आप लोग हिंदी मीडियम से तो घबराने की कोई भी बात नहीं है। आप लोगों के लिए Magnet Brains का हिंदी मीडियम चैनल, जहां पे आपको मिल जाता है क्लास सिक्स से लेकर क्लास ट्वेल्व तक एकदम क्वालिटी वाइज और फ्री एजुकेशन, वो भी हिंदी मीडियम में, with coverage UP board, Delhi board, Bihar board, Rajasthan board और आपका प्यारा प्यारा एमपी बोर्ड। इतना ही नहीं, यहाँ पे आपको मिल जाते हैं ढेरों सारे प्रैक्टिस क्वेश्चन, जिनकी मदद से आप लोग प्रैक्टिस कर सकते हो और बढ़िया बढ़िया नंबर भी लेके आ सकते हो। और अगर आप हमारे E-बुक्स या E-Notes को अवेल करना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है, आप वहां से जाके अवेल कर सकते हो। तो थोड़ा जल्दी से आ जाइए, देख लेते क्या करना है। Class 10th mathematics quadratic equation, जो कि आपका चैप्टर नंबर 4 है, इसमें अब हम बात कर रहे हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, और क्वेश्चन होने वाले 11 से लेकर 20 तक। तो ये रहा हमारे पास क्वेश्चन नंबर 11th। 11th question क्या बोल रहा है, थोड़ा ध्यान से समझना। क्वेश्चन नंबर 11th का कहना है कि अगर आपके पास एक ये इक्वेशन है और इसके इक्वल रूट्स हैं, तो आपको शो करना है कि ये इसके बराबर होगा। तो अब बात को बहुत ज्यादा ध्यान से समझो। आपके पास एक इक्वेशन क्या है, एक इक्वेशन है आपके पास one plus m square multiply by x square plus two m c x plus c square minus a square बराबर जीरो, और इस इक्वेशन के ना इक्वल रूट्स हैं। अब अगर इस इक्वेशन के इक्वल रूट्स हैं तो इधर के हिसाब से आपके पास जो डिस्क्रिमिनेंट हो जाएगा वो हो जाएगा b square minus four a c, वो तो होता ही है, और b square minus four a c यहां पे बराबर हो जाएगा जीरो के। क्यों? क्योंकि आपके पास इक्वल रूट्स की कंडीशन है। अब आपको देखना है कि b क्या है, तो b है मेरे पास टू एम सी, तो टू एम सी का क्या कर देंगे हम लोग, स्क्वायर कर देंगे, माइनस फोर इंटू ए कितना हो जाएगा वन प्लस एम स्क्वायर, और सी कितना हो जाएगा हमारे पास, देखो b हो जाएगा और a हो जाएगा वन प्लस एम स्क्वायर, और c क्या हो जाएगा c square minus a square बराबर कितना हो जाएगा जीरो हो जाएगा। टू एम सी का स्क्वायर कितना हो जाएगा four m square c square minus, अब सुनना बहुत ज्यादा ध्यान से, फोर का लिखा फोर, अब इसको इससे मल्टीप्लाई करोगे तो हो जाएगा c square minus a square plus m square c square minus m square a square बराबर कितना हो जाएगा जीरो हो जाएगा। इतना ध्यान रखना बस, ठीक है। अब देखो four m square c square minus, अब यहां पर क्या हो जाएगा four c square plus four a square minus four m square c square plus four m square a square बराबर कितना हो जाएगा जीरो हो जाएगा। अब four m square c square से four m square c square खत्म, खल्लास हो जाएगा। अब आपके पास क्या बचेगा, अब आपके पास सिंपल सा बचेगा, अगर आप फोर सी स्क्वायर को सिर्फ यहां रखते हो और इसको और इसको जब राइट साइड लेके जाते हो तो ये हो जाएगा minus four a square minus four m square c a square, ठीक है, ठीक है। माइनस साइन यहां से जब आप कॉमन निकालोगे, एक काम करो माइनस फोर निकाल लो common, minus four c square बराबर minus four a square plus m square. अच्छा एक काम करो ना, ए स्क्वायर ही कॉमन आ रहा है ना, तो अंदर बच जाएगा वन प्लस कितना एम स्क्वायर। तो आपके पास माइनस फोर से माइनस फोर कट जाएगा, बचेगा सी स्क्वायर बराबर a square one plus m square. और लीजिए हमने ये चीज प्रूफ कर डाली। देख लो भाई, देख लो, देख लो, देख लो, आसान है, आसान है, बस आपको डिस्क्रिमिनेंट की कंडीशंस याद हो ना, फिर तो आप क्या नहीं कर सकते हो, बताओ क्या नहीं कर सकते हो। अगर आपको डिस्क्रिमिनेंट की कंडीशन याद हो तो आप सब कुछ कर सकते हो। ये सवाल आया था cbsE 2017 में, सोच लो कितना आसान सवाल था। हो गया, आसान लगा, आगे बढ़ सकते क्या? चलो आगे बढ़ते। तो अब जब हम लोग आगे बढ़े तो आगे अब हमने देखा नया क्वेश्चन। अच्छा क्वेश्चन क्या बोलना चाह रहा है वो समझना। आपको क्या करना है, आपको क्वाड्रेटिक इक्वेशन सॉल्व करना है x के लिए, ठीक है। अब सबसे पहले, सबसे पहले तो मेरा जो बस पड़ता है यहां पर, मैं इसमें तो यूज करूंगा क्वाड्रेटिक फॉर्मूला को। सबसे पहली चीज कि मैं इसमें क्या यूज करूंगा, मैं इसमें यूज करूंगा क्वाड्रेटिक फॉर्मूला, ठीक है। अब क्वाड्रेटिक फॉर्मूला मैं यूज करूंगा, मैंने माना। अब यहां पर सबसे पहले अगर मैं इसको ए एक्स स्क्वायर है ना, कैपिटल में लिखता हूं, a x square plus b x plus c से अगर मैंने इसको कंपेयर किया तो आपको ये बात बहुत अच्छे से पता है कि ए की वैल्यू कितनी हो जाएगी, नाइन हो जाएगी, बी की वैल्यू कितनी हो जाएगी, minus nine a plus b हो जाएगी, minus nine a plus b हो जाएगी, और सी की वैल्यू कितनी हो जाएगी, इतना पूरा हो जाएगा, क्या, two a square plus five a b plus two b square, ठीक है। अब आपको क्या फाइंड करना है, अब आपको फाइंड करना है डिस्क्रिमिनेंट। तो डिस्क्रिमिनेंट क्या होता है, b square minus four a c, है ना, अपन लोगों ने कैपिटल लिए ना, तो फोर ए सी। अब मैं तो बोल रहा हूं कि हम लोग डिस्क्रिमिनेंट तो फाइंड कर ही रहे हैं, है ना। अब डिस्क्रिमिनेंट फाइंड कर लेते हैं हम लोग। तो डिस्क्रिमिनेंट डी बराबर हो जाएगा बी का स्क्वायर मतलब minus nine a plus b का whole square, minus four into a कितना हो जाएगा नाइन, और सी कितना हो जाएगा two a square plus five a b plus two b square.
सिंपल है भाई। तो d कितना हो जाएगा, नाइन नाइन जा एट्टी वन, ए प्लस बी का whole square minus nine four जा थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स टू जा कितना हो जाएगा सेवेंटी। अब पूरे को भाई भैया हमें सॉल्व तो करना पड़ेगा। नाइन फोर जा कितना हो जाएगा thirty six, thirty six into two seventy two A square plus thirty six into five, six five जा थर्टी फाइव तो फिफ्टीन और एटीन हंड्रेड या one eighty, one eighty A B plus आपके पास कितना हो जाएगा ये, ये आपके पास हो जाएगा thirty six into two seventy two, seventy two B square. Clear है इतना बढ़िया तरीके से। अब इसको भी खोलना पड़ेगा, eighty one A square plus eighty one B square minus नहीं प्लस एट्टी वन इंटू टू मतलब एट टू जा sixteen, one sixty two A B. अरे भैया A square plus B square plus two A B, तो टू ए बी का मल्टीप्लाई मैंने एट्टी वन के साथ किया तो one sixty two A B minus कितना हो जाएगा सेवेंटी टू ए स्क्वायर प्लस कितना हो जाएगा वन एट्टी ए बी, है ना, one eighty A B plus कितना हो जाएगा सेवेंटी टू बी स्क्वायर। अब समझो बात को, अब आपके पास डिस्क्रिमिनेंट कितना हो जाएगा eighty one minus seventy two, nine A square, nine A square, eighty one B square और आपके पास सेवेंटी टू बी स्क्वायर। देखो आपने माइनस तो खोला, आपने माइनस तो खोला, लेकिन अभी नहीं खोला आपने माइनस। अब आप माइनस जब खोलोगे तो ये माइनस का हो जाएगा, समझ रहे हो, ये माइनस का हो जाएगा, ये भी का हो जाएगा, ये माइनस का हो जाएगा। आपने अंदर ही अंदर में मल्टीप्लाई तो कर दिया 36 का, लेकिन माइनस नहीं खोला, तो अब आपके पास माइनस भी खुल गया। अब सुनो, 81 बी स्क्वायर में से वो कटेगा तो आपके पास कितना आ जाएगा, ये भी आ जाएगा नाइन बी स्क्वायर। अच्छा, अब 162 और माइनस आपके पास 180, तो आपके पास कितना बचा, 18 बचा कि नहीं बचा? अरे 18 बचा ना, तो माइनस एटीन ए बी। अब आप 9 कॉमन निकालोगे, 9 आप कॉमन निकालोगे, 9 आपने कॉमन निकाला, अंदर बचा A square plus B square minus two A B. तो आपके पास क्या हो गया डिस्क्रिमिनेंट, आपके पास हो गया नाइन ए माइनस बी का होल स्क्वायर। और ये पक्की बात है कि ए माइनस बी कुछ भी होगा, स्क्वायर होने के बाद, स्क्वायर होने के बाद आपके पास क्या होगा, पॉजिटिव वैल्यू। मतलब अल्टीमेटली हमने जो डिस्क्रिमिनेंट निकाला है वो क्या आएगा, ग्रेटर देन जीरो आया है। अगर डिस्क्रिमिनेंट ग्रेटर देन जीरो आया है तो आप ये चीज तो जानते हो कि यहां पे आपके पास दो डिस्टिंक्ट रियल रूट्स आएंगे, ठीक है, दो डिस्टिंक्ट रियल रूट्स। अब हम उसको फाइंड करेंगे। अब हम उसको फाइंड कैसे करेंगे, क्वाड्रेटिक फार्मूला से। क्वाड्रेटिक फार्मूला में अगर आपको x की वैल्यू निकालनी होती है तो फार्मूला होता है minus b plus minus root of b square minus four A C whole upon two a. तो x की वैल्यू कितनी आ जाएगी, माइनस का b, माइनस का b मतलब ये पूरा कितना हो जाएगा, प्लस में हो जाएगा, तो nine a plus b plus minus under root of nine a minus b का whole square whole upon two a, nine two eighteen, nine a plus b का plus minus three a minus b whole upon में एटीन। अब इसको एक बार प्लस में ले लेना, एक बार माइनस में ले लेना, तो आ जाओ x बराबर कितना हो जाएगा, nine a plus nine b plus three a minus three b upon eighteen. Nine a और थ्री ए, नाइन और थ्री कितना हो जाएगा, twelve, twelve plus six, twelve a upon eighteen. यहां से क्या करो, सिक्स कॉमन निकालो, तो सिक्स कॉमन निकालोगे तो two a plus b upon three बचेगा आपके पास, two a plus b three, क्योंकि देखो ना नाइन और थ्री हो गया ट्वेल्व ए, और नाइन बी और थ्री बी हो जाएगा आपके पास सिक्स बी। मैंने क्या किया, सिक्स कॉमन निकाला, तो जैसे ही सिक्स कॉमन निकाला ये हो गया आपके पास सिक्स से नीचे वाले को ऐड दिया, हो गया काम खत्म। अब क्या कर रहा हूं, अब मैं कर रहा हूं बी के लिए सॉल्व, जो दूसरी वैल्यू आएगी ना उसके लिए सॉल्व कर रहा हूं, तो आपके पास क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, ध्यान रखना। तो x जो आएगा वो आ जाएगा nine a plus nine b, nine a plus nine b minus three a plus three b, minus three a plus three b whole upon में एटीन। तो x कितना हो जाएगा, नाइन ए और थ्री ए कितना हो जाएगा, सिक्स ए, सिक्स और ये कितना हो जाएगा twelve, six a plus twelve b upon eighteen. तो x अब कितना हो जाएगा, a plus two b upon three. एक x की वैल्यू ये आ गई और एक x की वैल्यू ये आ गई, हो जाएगा सॉल्व। बस ऐसे ही करके ये हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व हो गया। एक बार जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा इस, फिर हम लोग आगे बढ़ेंगे, फिर हम लोग आगे बढ़ेंगे और आगे इसको करके देखेंगे भाई, करना बहुत जरूरी है, ठीक है। चलो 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 आ जाओ आ जाओ। अब आपके पास एक नया क्वेश्चन आया और ये क्वेश्चन 2019 में आया हुआ है। सारे पीवाईक्यूज लेके आया हूं आप लोगों के लिए, कोई भी दिक्कत आपको नहीं आने दूंगा। एक क्लास टेस्ट है और sum of Arun marks in Hindi और English is thirty. Had he got two marks more in Hindi and three marks less in English, the product of the marks would have been two hundred and ten. Find his marks in the two subjects. समझो अब बात को बहुत ज्यादा ध्यान से समझो। अरुण के मार्क्स हिंदी और इंग्लिश के मिलाकर कितने हैं? थर्टी हैं। थर्टी मार्क्स हैं उसके, किस किस को मिलाकर? हिंदी के सब्जेक्ट और इंग्लिश के सब्जेक्ट को मिलाकर, दोनों को मिलाकर उस वो थर्टी स्कोर कर रहा है। मैं ऐसा बोल रहा हूं कि वो हिंदी में सेवनटीन स्कोर कर रहा है, तो आप मुझे इसका स्कोर इंग्लिश में बता सकते हो? हाँ बिल्कुल बता देंगे। तो इंग्लिश में उसका स्कोर कितना होगा? थर्टीन। क्यों? क्योंकि थर्टीन और सेवनटीन कितना हो जाएगा? थर्टी हो जाएगा। अच्छा, आपने कैसे बताया? सर सिंपल, मैंने क्या करा, मैंने थर्टी में से आपने मुझे हिंदी का स्कोर बता दिया सेवनटीन, तो मैंने इतने थर्टी में से हिंदी का स्कोर माइनस कर दिया तो थर्टीन आ गया। थर्टीन किसका स्कोर है? इंग्लिश का। आसान, बहुत ज्यादा आसान। अच्छा, अब आगे बढ़ो, अब आगे बढ़ो और सुनो, अभी हमें नहीं मालूम, पर भी, पर फिर भी हम लोग बोल रहे हैं कि उसका जो हिंदी में स्कोर था वो एक्स था। वो कितना था? X. Let he score x marks in किसमें? हिंदी में। तो उसका स्कोर इंग्लिश में कितना हो जाएगा? Simple sir, thirty minus x. कितना? Thirty minus x. अच्छा, मैं यहां पे क्या बोल रहा हूं? Let Arun score x in Hindi, है ना, और इंग्लिश में अब उसका स्कोर कितना हो जाएगा? इंग्लिश में अब उसका स्कोर हो जाएगा थर्टी माइनस एक्स। कितना हो जाएगा? थर्टी माइनस एक्स। अच्छा, अब अगर ऐसा हो गया तो अब आपको कंडीशन क्या बोल रहा है कि had he got two marks more in Hindi, तो यहां पर लिखना two marks more in Hindi, तो हिंदी में उसका एक्स था तो दो मार्क्स और उसने क्या कर दिए, गेन कर लिए। और three marks less in English, और तीन मार्क्स कम हो गए इंग्लिश में, three marks less in English, तो तीन मार्क्स जब उसने कम स्कोर करा तो सत्ताईस हो गए ना भाई, thirty minus x minus three, समझना thirty minus x minus three, तो अब अल्टीमेटली कितना हो गया, ट्वेंटी सेवन माइनस एक्स। ठीक है, अब the product of the marks would have been two hundred and ten, कितना? Product of Their marks कितना हो जाएगा, 210 हो जाएगा। अच्छा, तो अब हिंदी में अगर देखा जाए x प्लस टू है, इंग्लिश में देखा जाए तो 27 माइनस एक्स है, है ना, कितना x प्लस टू और 27 माइनस एक्स, तो ये दोनों मिला के कितना हो गया 210। अब x का मल्टीप्लाई दोनों साइड से कर दो, 27x minus x square plus 54 minus two x बराबर 210। समझ गए क्या? अरे 27 टू ज़ा 54। अब आप इन सबको राइट साइड भेजो, ये एक्स स्क्वायर जब राइट साइड जाएगा तो प्लस का x square, 27 minus two, twenty five minus में हो गया तो माइनस में ट्वेंटी फाइव एक्स, ठीक है, प्लस में टू वन जीरो माइनस में फिफ्टी फोर बराबर हो जाएगा zero. X square minus twenty five x plus one fifty six बराबर कितना हो जाएगा जीरो। अब वन फिफ्टी सिक्स इंटू वन आप लोग करिए और वन फिफ्टी सिक्स का आप क्या ले लीजिए भैया, जल्दी से आप लोग एलसीएम ले लीजिए। टू से जैसे ही जाएगा टू सेवन जा फोर्टीन, टू एट जा सिक्सटीन, टू से कितना जाएगा टू थ्री जा सिक्स, टू नाइन जा एटीन, थ्री से चले आएगा वन जा थ्री थ्री जा और थर्टीन वन जा थर्टीन, टू टू जा फोर थ्री जा ट्वेल्व, ट्वेल्व और थर्टीन कितना हो जाएगा आपके पास ट्वेंटी फाइव हो जाएगा, ठीक है, ट्वेल्व और थर्टीन कितना हो जाएगा ट्वेंटी फाइव हो जाएगा। तो आप इधर से जरा इधर आइए और देखो एक्स स्क्वायर माइनस ये कितना हो जाएगा thirteen plus twelve multiply by x plus one fifty six बराबर कितना हो जाएगा जीरो हो जाएगा। तो x square <clears throat> minus thirteen x minus twelve x plus one fifty six बराबर जीरो। तो यहां से लेकर यहां तक की जब आप बात करोगे तो x x minus thirteen minus twelve x minus thirteen बराबर कितना जीरो। तो x minus twelve x minus thirteen बराबर कितना जीरो, तो x बराबर कितना हो जाएगा ट्वेल्व और एक तो x बराबर कितना हो जाएगा थर्टीन। ठीक है, क्या समझ गए? तो उसके जो मार्क्स हैं वो कितने कितने हैं? अगर आप हिंदी में, अगर आप हिंदी में बारह बोल रहे हो, अगर आप हिंदी में बारह उसके मार्क्स बोल रहे हो तो उस हिसाब से उसके इंग्लिश में कितना हो जाएंगे सत्रह हो जाएंगे। लेकिन अगर आप उसके हिंदी में तेरह बोल रहे हो तो उस हिसाब से उसके कितने हो जाएंगे, अबे बारह बोल रहे हो तो अट्ठारह होंगे ना, और अगर आप तेरह बोल रहे हो तो तेरह के हिसाब से उसके सत्रह हो जाएंगे। सिंपल सी बात है, समझ रहे हो बात को? तो इस तरीके से ये वाला क्वेश्चन हो गया खत्म। जल्दी से एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए, जल्दी से एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए भाई, ठीक है, आगे बढ़ सकते क्या? चलो अब आपके पास आ गया ये क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, इसको थोड़ा सा ट्राई करिए और इसको समझिए, करके देखा क्या? चल अब दिक्कत नहीं, अब मैं बताता हूं आपको, आ जाओ।
यही हम इसको करें या फिर पीछे करें? बोले सर पीछे कर लो, क्योंकि हो सकता है थोड़ा सा बड़ा चले जाए, हो सकता है थोड़ा सा बड़ा चला जाए। आ जाओ आ जाओ आ जाओ। क्वेश्चन है a upon x minus a, a upon x minus a plus b upon x minus b is equals to two c upon x minus c is equals to two c upon x minus c. अब सुनना और समझना ध्यान से, हमें सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, इसका एलसीएम लेना पड़ेगा। तो आ जाओ हम इसका एलसीएम लेते हैं, यहां से हम शुरू करते हैं। एलसीएम आ जाएगा इसका x minus a into x minus b. तो x minus B का जब मल्टीप्लाई हो जाएगा a के साथ तो a into x minus b plus b into x minus a is equals to two c upon x minus c. ठीक है, ठीक है सर। अब आओ आगे बढ़ते हैं। A का मल्टीप्लाई जब x के साथ करा तो a x minus a b plus b x minus a b, ये हो गया क्या? एक एक स्टेप को बहुत ही ज्यादा ध्यान से करना, एक भी माइनस प्लस की गलती पूरे क्वेश्चन को खत्म कर देगी। तो बहुत अच्छे से करना, बहुत अच्छे से समझना, ठीक है। एक बार फिर से क्वेश्चन को चेक कर लो कि भाई यही था, बिल्कुल यही था। हमें करना क्या है कि हमें x को in terms of a, b और c निकालना है, ध्यान रखना। चलो तो ये हो गया। अब हम आगे क्या करेंगे, अब हम नीचे वालों का भी क्या कर देंगे सर, मल्टीप्लाई कर देंगे। तो ये हो जाएगा x square minus b x minus a x plus a b is equals to two c upon x minus c. अब नेक्स्ट स्टेप में समझो क्या होगा, ए एक्स तो ए एक्स ही रहेगा, ठीक है, क्या ए एक्स तो ए एक्स ही रहेगा, बी एक्स तो बी एक्स ही रहेगा, minus a b minus a b हो जाएगा minus two a b whole upon x square तो एक्स स्क्वायर ही रहेगा, है ना, minus b x minus a x plus a b is equals to. अब एक ही बार में समझ लो तो बहुत अच्छा है। हम कर क्या रहे हैं यहाँ पे, एक चीज तो ये हो गई, x माइनस सी को भी मल्टीप्लाई में बुला लो कि भैया x माइनस सी तुम भी आ जाओ भैया आप, ठीक है। और ये टू सी को हम ये पूरा राइट साइड में लेके चले आएंगे, समझ गए। तो ये यहां से हट जाएगा, ये यहां से क्या हो जाएगा, ये यहां से हट जाएगा। आपको स्टेप समझ में आ रही है क्या? नहीं तो मुझे लिखने में ज्यादा टाइम नहीं लगेगा भाई। रुको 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 यार, क्लियरली समझ लो, बाद में बोलोगे यार सर उलझन हो रही है, बाद में बोलोगे उलझन हो रही है। इतना इसको सॉल्व करने पर हो गया, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, मैं कर लूंगा भाई। एक स्टेप खींचने में मेरा कुछ नहीं जाने वाला। Two c upon x minus c. अब समझो बात को, ये x माइनस सी को मैं इससे मल्टीप्लाई में लेके आ रहा हूं और ये पूरा जो डिनोमिनेटर है मैं राइट साइड में लेके जाऊंगा। तो देखो क्या हो जाएगा, X minus c का multiply a x plus b x minus two a b के साथ करूंगा is equals to two c का मल्टीप्लाई में x square minus b x minus a x plus a b के साथ करूंगा, तो x square minus b x minus a x plus a b के साथ करूंगा। अब सुनना समझना देखना बहुत ज्यादा ध्यान से। अब यहां पर क्या होगा, x का मल्टीप्लाई इस पूरे के साथ होगा, तो सबसे पहले x का मल्टीप्लाई कर दो, हो जाएगा a x square plus b x square minus two b x minus c a x, clear है, minus c b x minus minus plus two a b c, क्योंकि c का मल्टीप्लाई टू ए बी के साथ होगा तो two a b c is equals to, अब इसको थोड़ा अलग पेन से लिख देते हैं भाई, थोड़ा अलग कलर में देखेगा तो कंफ्यूजन भी नहीं होगा। Two c x square minus two b c x, ठीक है, minus two a c x minus two a c x और माइनस, सॉरी ये तो हो जाएगा प्लस, है ना, plus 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 two a b c, कितना, टू ए बी सी। अब जरा काटिंग काटिंग का चक्कर शुरू करते हैं, आ जाओ। अब सुनो और समझो और देखो क्या क्या कट रहा है। प्लस का टू ए बी सी, यहां पर भी प्लस का टू ए बी सी खत्म हो गया भाई। अच्छा, और कौन कट रहा है, और कौन कट रहा है, A x square, A x square वाले कुछ भी नहीं कट रहे, ठीक है। Two B, two A B x वाला उधर कहीं नहीं दिख रहा, minus C A x, minus C A x जैसा भी मुझे कुछ नहीं दिख रहा, और यहां पर है हमारे पास माइनस सी बी एक्स, तो ऐसा भी मतलब ये दो दो में प्रेजेंट है। तो एक काम करो, इन सबको लेफ्ट साइड बुला लो। अब देखो क्या होगा, ये हो जाएगा A x square plus B x square, और ये जो एक्स स्क्वायर वाला टर्म है इसको लेफ्ट साइड ले आए तो minus two C x square, खत्म हो गई इतनी बात। अब समझो इसका चक्कर, minus two a b x, वहां पर minus two a b x जैसा कुछ भी नहीं है, माइनस टू बी एक्स जैसा कुछ भी नहीं है, तो मैंने इसको ऐसे लिखा minus two a b x. Clear हो गई इतनी बात, ठीक है। अब जरा इस भाई से निपटते हैं, ए भाई माइनस सी ए एक्स है तू, ठीक है, और तेरे जैसा ही, क्योंकि यह ये वाला तो हम लोग लेके आ गए, अब ये वाला जो माइनस का है इसको लेफ्ट साइड जब हम लेके आए तो ये हो जाएगा plus two C A x, minus में था ना प्लस में आ गया, तो ये भी निपट गया हमारे पास, हमारे पास ये भी हो गया ये भी हो गया। अब जरा इसकी बारी, माइनस सी बी एक्स, ठीक है, तो अब इसको भी लेफ्ट साइड लेके आ जाओ, अब इसको क्या करो लेफ्ट साइड लेके आ जाओ, तो ये हो जाएगा plus two B C x. और कोई बच रहा है क्या? नहीं बच रहा। देखो ना, एक दो एक दो तीन चार पांच, है ना, छह सात आठ, आठ लोग थे, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, आठ लोग हैं। अब यहां पर क्या होगा वो सुनना बहुत ज्यादा ध्यान से। X square x square x square common निकाला, अंदर बचेगा a plus B minus C, system खत्म, ठीक है खत्म। अब इधर से लेकर इधर तक में बहुत ज्यादा ध्यान से समझना, या इधर से लेकर इधर तक भी नहीं, एक काम करो आप सबसे पहले तो इसको टू, ये जो है ना इसको हम बाद में लिखेंगे। अब हम एक काम क्या करना है वो बहुत ज्यादा ध्यान से समझना। यहां से, यहां से लेकर यहां तक मैं पूरे में क्या कॉमन आ रहा है, बोले सर एक्स कॉमन आ रहा है, तो मैंने बोला भाई एक्स कॉमन आ रहा है तो निकाल लो, एक्स अगर कॉमन आ रहा है तो माइनस में निकाल लो, काय में निकालना है, माइनस में निकालना है। कंफ्यूजन होने से पहले हम एक स्टेप का काम और करेंगे। Minus two A B x तो एज it is लिखा, ठीक है। इन दोनों को जब सॉल्व करोगे, सुनना ध्यान से, इन दोनों को जब सॉल्व करोगे तो कितना हो जाएगा, प्लस में सी ए एक्स हो जाएगा, ठीक है। इन दोनों को जब सॉल्व करोगे तो कितना हो जाएगा, प्लस में सी बी एक्स हो जाएगा या बी सी एक्स हो जाएगा, बात एक ही है। अब इधर से क्या कॉमन आ रहा है, बोले सर इधर से तो एक चीज कॉमन आ रही है वो है एक्स, तो निकाल लो, तो ये हो जाएगा हमारे पास, है ना, एक्स स्क्वायर कॉमन निकाला तो यहाँ टू सी बचेगा भाई, टू सी बचेगा, टू सी, टू सी लगा दिया, तो ये हो जाएगा x square a plus B minus two C. अब यहां से हमने निकाला माइनस एक्स कॉमन, अंदर बचेगा two A B minus C A minus C B. अब देखो ना माइनस माइनस हो जाएगा प्लस, माइनस माइनस हो जाएगा प्लस, और ये माइनस में ही रहेगा। इतना क्लियर हो गया कि नहीं हो गया? हो गया सर। अब और कुछ कॉमन आ रहा है, और कुछ भी नहीं आ रहा, तो एक्स निकाल लो कॉमन, क्या एक्स कॉमन निकाल लो। जैसे ही अब आप एक्स कॉमन निकालोगे, अब आप अपना स्टेप चेक करो कि कितना आएगा, जल्दी चेक करो भाई, जल्दी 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 जल्दी। निकाला क्या? हाँ सर निकाला। आपको कुछ नहीं करना भाई, इधर से एक्स, एक्स कॉमन आ रहा है, अंदर क्या बचेगा वो समझो। इधर से तो एक्स बचेगा, अच्छा, और ब्रैकेट में बच जाएगा a plus B minus two C, clear है सर। माइनस, आप x तो बाहर निकाल चुके हो, अब आपके पास इधर क्या बचेगा, तो sir two A B minus C A minus C B is equals to कितना बचेगा हमारे पास, जीरो बचेगा। अब समझो आपके पास दो रूट्स क्लियर क्लियर आ गए, एक तो x बराबर कितना आ जाएगा यहां से जीरो आ जाएगा, सिंपल है। एक तो आपके पास x बराबर जीरो आ गया, आपने इसको क्या करा डायरेक्टली इनटू में था ना ये पूरा, तो x बराबर एक तो आ गया जीरो और एक ये पूरा बराबर जीरो, कितना कितना कितना, ये पूरा बराबर जीरो। अब ये पूरा कितना है, ये पूरा तो है हमारे पास x into a plus B minus two C, ठीक है, minus two A B, minus में आपके पास कितना है two A B minus C A और माइनस सी बी बराबर कितना, जीरो। यहां से लेकर यहां तक जब आपने इसको राइट साइड में भेजा तो x की वैल्यू आपके पास कितनी आ गई, x की वैल्यू आ गई two a b minus c a minus c b upon, ये पूरा चले आएगा डिवाइड में, a plus b minus two c. तो x को हमने a b और c के टर्म्स में फाइंड कर दिया है ना। क्लियर हो गई बात, क्लियर हो गई क्या? दो वैल्यू आएंगी, एक तो x बराबर जीरो और एक x बराबर आएगा a, b और c के टर्म्स में। ये होगा इसका फाइनल सोल्यूशन। तो एक तरीके से आपने इसको भी कर डाला। एक बार इसका स्क्रीनशॉट ले लो, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, ध्यान रखना मैं क्या बोल रहा हूं, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है तो ध्यान रखना, ठीक है। आगे बढ़े क्या, चलो आगे बढ़ते हैं। अब हमारे पास क्या आ गया, अब हमारे पास आ गया फिफ्टींथ क्वेश्चन। फिफ्टींथ क्वेश्चन क्या बोल रहा है, find two consecutive odd natural number the sum of whose squares is 394। सबसे पहले तो समझो कि कॉन्सिक्यूटिव ऑड नेचुरल नंबर होते क्या है। भाई मैं बोल रहा हूं कि ऑड नंबर में सबसे पहले आता है वन, क्लियर है, बात तो बहुत ज्यादा सिंपल है। अगला नंबर क्या आएगा, थ्री आएगा। अगला नंबर क्या आएगा, फाइव आएगा। समझ गए, समझ गए सर। तो उस हिसाब से अगर हम लोग समझें तो आपके पास क्या हो जाएगा, अगर गैप देखो कितने कितने का है, गैप देखो कितने कितने का है, प्लस टू हो रहा है, इससे ये कैसे आएगा, प्लस टू हो क्या आएगा। तो अगर मान के चलो कि एक कॉन्सिक्यूटिव नंबर को मैं x ले रहा हूं, है ना, कॉन्सिक्यूटिव ऑड नेचुरल नंबर को अगर मैं x ले रहा हूं, क्योंकि मुझे नहीं पता वो दोनों कौन है, तो अगला वाला क्या होगा सर, अगला वाला x प्लस टू होगा, अगला वाला क्या होगा, अगला वाला x प्लस टू होगा। तो बस ऐसे ही करना है, let two consecutive, let two consecutive odd natural numbers are या बी x और x प्लस टू, है ना, क्या लिखोगे, x और x प्लस टू। अब according to question, according to question आपके पास क्या बोल रहा है, the sum of whose squares, क्या लिख दोगे यहां पे, सम ऑफ उनके स्क्वायर का सम इज, इज मतलब इज इक्वल्स टू 394। भाई इनके स्क्वायर, पहले x का स्क्वायर करो, x प्लस टू का स्क्वायर करो, तो x का स्क्वायर करा X plus two का स्क्वायर करा और इनके स्क्वायर का सम कितना है, 394 है, ठीक है। तो ये तो हो गया हमारे पास x square. A plus B का होल स्क्वायर कितना होता है, a square plus b square plus two a b, मतलब टू टू जा four x is equals to three ninety four. Three ninety four को लेफ्ट साइड लेके आओ और ये हो गया आपके पास two x square plus four x plus four minus three ninety four is equals to कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। Mine plus four minus three ninety four कितना हो जाएगा, देखो two x square plus four x minus three ninety is equals to zero. Two common आ रहा है मेरे दोस्त, तो टू को हम क्या करेंगे, टू को कॉमन निकालेंगे, अंदर बचेगा x square plus two x minus कितना हो जाएगा यहां से वन फिफ्टी और वन सेवेंटी, वन सेवेंटी फाइव होगा, है ना, कितना होगा one seventy five is equals to हो जाएगा आपके पास जीरो। समझ में आ गई क्या फिल्म इतनी? अरे सिंपल सी तो बात है मेरे भाई, अगर आप टू को कॉमन निकाल रहे हो तो आपके पास कितना हो जाएगा, टू नाइन एटीन, वन नाइनटी फाइव होगा। देखो टू वन जा टू, आपके पास हो जाएगा नाइनटीन, तो टू नाइन जा एटीन और टू फाइव जा टेन, वन नाइनटी फाइव होगा। इतना क्लियर है? अब टू जैसे ही डिवाइड में चले आएगा तो हमारे पास बचेगा सिर्फ और सिर्फ इतना। अब 195 के हल से आपको टू लेके आना पड़ेगा। आपके पास जो क्वाड्रेटिक इक्वेशन फॉर्म होगी वो इस फॉर्मेट में होगी। अब आपकी मर्जी है, आपको जो भी मेथड करना है, फैक्टराइजेशन करना है तो फैक्टराइजेशन कर लो, जो भी करना है आप करके और इनको स्प्लिट कर सकते हो, ठीक है, मतलब स्प्लिट करके मुझे एक्स वैल्यू दे सकते हो। मैं तो फैक्टराइजेशन वाला बंदा हूं, मैं तो फैक्टराइजेशन ही करूंगा क्योंकि इधर फैक्टराइजेशन आसानी से हो रहा है, तो मैं क्यों क्वाड्रेटिक फार्मूला अप्लाई करूं। 195 इंटू वन कितना हो गया, 195 हो गया। अब आपको इधर इसको समझना पड़ेगा, ठीक है। थ्री से जा रहा है, ये थ्री से जा रहा है, थ्री थ्री सिक्स एटीन हो जाएगा, थ्री फाइव जा फिफ्टीन हो जाएगा, फिर फाइव से जाएगा तो फाइव वन जा फाइव और फाइव थ्री जा फिफ्टीन और थर्टीन वन जा थर्टीन। आपको इन तीन नंबर से दो नंबर कोई भी ऐसे बनाने जिनको माइनस प्लस करने पर टू आए। तो मैंने बोला भाई देखो फाइव थ्री जा कितना हो जाएगा, फिफ्टीन हो जाएगा, एक नंबर बन गया, दूसरा नंबर थर्टीन। फिफ्टीन में से थर्टीन को माइनस करोगे तो आपके पास कितना आ जाएगा, टू आ जाएगा। समझ गए क्या? अरे समझ गए कि नहीं समझे? समझ गए सर। तो आपको सिंपली क्या करना है, एक्स स्क्वायर का एक्स स्क्वायर यहां लिख देना है, प्लस टू कैसे आएगा, ये वाला जो टू है वो कैसे आएगा सर, जब फिफ्टीन में से थर्टीन को माइनस करेंगे, फिफ्टीन में से थर्टीन को जब माइनस करेंगे, माइनस कितना 195 बराबर कितना जीरो। समझ गए क्या?
चलो चलो चलो, x square plus fifteen x minus thirteen x minus one ninety five बराबर कितना, जीरो। अब यहां से लेकर यहां तक अगर आप ध्यान दोगे तो x कॉमन आ रहा है, x कॉमन निकाल दो, अंदर बचेगा x plus fifteen minus thirteen common आ रहा है, अंदर बचेगा x प्लस फिफ्टीन बराबर हो जाएगा zero. x plus fifteen, x plus fifteen तो हो गया आपके पास। अब आपके पास क्या आ जाएगा, x माइनस थर्टीन बराबर कितना, जीरो। तो x की आपके पास दो वैल्यू आ जाएंगी, एक तो x प्लस फिफ्टीन को बराबर करना जीरो के साथ और एक x माइनस थर्टीन को बराबर करना जीरो के साथ। तो एक आ जाएगा x बराबर माइनस फिफ्टीन। आपका ये वाला पॉसिबल नहीं होगा क्योंकि आपको उसने बोला है कॉन्सिक्यूटिव ऑड नेचुरल नंबर। क्या नेचुरल नंबर, ये नेचुरल नंबर में नहीं आएगा। x बराबर कितना, थर्टीन, ये बिल्कुल भैया हो सकता है, ये बिल्कुल हो सकता है। तो therefore two consecutive odd two consecutive odd natural number are, एक तो हो जाएगा थर्टीन और एक निकलेगा थर्टीन प्लस टू मतलब फिफ्टीन। समझ गए, एक तो आ जाएगा थर्टीन और दूसरा आ जाएगा थर्टीन प्लस टू मतलब फिफ्टीन। क्लियर हो गई बात, समझ में आ गया। तो ये क्वेश्चन आया था cbse 2017 में। जितने भी क्वेश्चन यहां पर हो रहे हैं सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मतलब क्या लेके आ सकते हो सर आप? आप प्रीवियस क्वेश्चन उठा के लेके आ जाओगे, तो और क्या लेके आऊंगा भैया, प्रीवियस ईयर उठा के लेके आ गया, कमजोर समझ रहे हो क्या, है ना, समझ रहे हो ना, प्रैक्टिस भी हो रही है और कितने इजी इजी क्वेश्चन है। सम, सोच लो, समझ लो कि ऐसे क्वेश्चन आते थे भैया। क्लियर है, चलो आगे बढ़ रहे हैं। अब जैसे ही आप आगे बढ़े तो आगे हमारे पास एक नया क्वेश्चन आ गया और वो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 16। क्वेश्चन नंबर 16 क्या बोल रहा है, find the values of p। आपको p की वैल्यू निकालनी है for which the quadratic equation, ये आपकी क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, हैज इक्वल रूट्स। आपके पास क्या है, इक्वल रूट्स है। क्वेश्चन कब आया हुआ है, cbse 2014 में आया हुआ है। आपको वैल्यूज निकालनी है p की, जिसमें कि आपके पास क्वाड्रेटिक इक्वेशन के इक्वल रूट्स हैं। समझ में आ गई क्या बात? चलो आ जाओ, ट्राई करते हैं, ट्राई करते हैं। इस इक्वेशन के इक्वल रूट्स हैं। इक्वल रूट्स होने का क्या मतलब कि सर कहीं ना कहीं डिस्क्रिमिनेंट जीरो के बराबर है, कहीं ना कहीं डिस्क्रिमिनेंट जीरो के बराबर है, क्योंकि इक्वल रूट्स की कंडीशन क्या होती है, आपको सबसे पहले ही उसने क्या बोल दिया, इक्वल रूट्स हैं। इक्वल रूट से ही आपको क्या समझ जाना चाहिए, आपको समझ जाना चाहिए कि सर वहां पे b square minus four A C बराबर क्या है, जीरो है। ठीक है, अब ये b square minus four A C कहां से लाएंगे, मैंने बोला इस इक्वेशन से लेके आएंगे। तो four x square plus p x plus three बराबर जीरो। जब आप इस इक्वेशन को कंपेयर करोगे a x square plus b x plus c बराबर जीरो के साथ, तो you will get the value of a four, b p और सी थ्री। ठीक है, now put the values of a b c in this equation, जो कंडीशन है भैया किसकी, इक्वल रूट्स की। तो b की जगह डाला तो आ, आ जाएगा हमारे पास कितना, यहां पर कर लेते हैं इसको फर्दर सॉल्व। B की जगह पे डाला हमने p, तो p का square minus four into a की जगह पे कितना फोर, ठीक है, है ना, और c की जगह पे कितना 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 थ्री बराबर zero. P square minus four four जा सिक्सटीन, सिक्सटीन थ्री जा कितना हो जाएगा फोर्टी एट हो जाएगा बराबर जीरो। तो पी स्क्वायर बराबर फोर्टी एट आ जाएगा और पी बराबर कितना आ जाएगा आपके पास plus minus root of forty eight. अब रूट ऑफ फोर्टी एट को खोलने की बारी है, तो आप इसको अंदर ही अंदर कितने में तोड़ सकते हो, टू टू जा फोर, टू फोर जा एट, टू ट्वेल्व, टू सिक्स, टू थ्री और थ्री वन जा। तो ये आपके क्या हो जाएंगे, पेयर हो जाएंगे, ठीक है ना, समझना बात को। ये रूट के अंदर इतने सारे नंबर है तो एक टू आ जाएगा बाहर और एक टू इधर से आ जाएगा बाहर, टू और टू हो जाएगा फोर, तो फोर प्लस माइनस में फोर रूट थ्री, ये आपके पास पी की वैल्यू आएगी। समझ गए? बड़ा ही आसान क्वेश्चन था, बड़ा ही आसान क्वेश्चन था और इसको हमने चुटकियों में कर डाला। जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लो भैया, स्क्रीनशॉट ले लो जल्दी से, ले लिया, आगे बढ़े। आसान क्वेश्चन है ना, बस ऐसे ही होगा भैया, ऐसे ही होगा। अब आ जाओ क्वेश्चन नंबर 17 देखते हैं। सर क्या बोल रहा है क्वेश्चन नंबर 17? अरे आओ तो देखते हैं। अगर आपके पास एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन है आपकी ये, और इसके बोल रहा है भैया दो इक्वल रूट्स हैं, तो आपको p की वैल्यू निकालनी है। सेम टू सेम क्वेश्चन। अब एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन, अब इसको लिखने का तरीका कैसा होगा, कब आया ये क्वेश्चन? ये आया 2015 में, ठीक है। आपके पास क्वाड्रेटिक इक्वेशन क्या है, p x square minus two root five p x plus fifteen बराबर जीरो। अच्छा, सिंपल सी एक चीज लिखना, on comparing the above equation, क्या लिखोगे, on comparing the above equation with general form of with general form of या standard form of quadratic equation, standard form of quadratic equation. तो आपने इसको क्या करा, आपने इसको कंपेयर करा a x square plus b x plus c बराबर जीरो के साथ। आपको a की वैल्यू कितनी मिल जाएगी, आपको a की वैल्यू p मिल जाएगी, आपको b की वैल्यू कितनी मिल जाएगी, माइनस रूट फाइव पी मिल जाएगी। देखना देखना देखना, माइनस में रूट फाइव पी मिल जाएगी, ठीक है। c की वैल्यू कितनी मिल जाएगी, c की वैल्यू पंद्रह मिल जाएगी, ठीक है। Now according to question the equation has भैया क्या, दो इक्वल रूट्स, तो दो इक्वल रूट्स की कंडीशन लगाऊंगा मैं, ठीक है। देयरफॉर आपके पास अब जो कंडीशन लगने वाली है वो किसकी लगने वाली है, दो इक्वल रूट्स की। अब दो इक्वल दो इक्वल रूट्स की कंडीशन क्या होती है कि वहां पे आपके पास डिस्क्रिमिनेंट बराबर होता है जीरो के। किसकी कंडीशन है ये, ये कंडीशन है दो इक्वल रूट्स की। क्लियर हो गई बात, क्लियर हो गई। अब d बराबर क्या होता है आपके पास, b square minus four a c और ये बराबर है जीरो के। b की वैल्यू आपके पास दी हुई है minus two root five p का whole square minus four into a की वैल्यू p और c की वैल्यू पंद्रह। क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है, बराबर जीरो। अब भैया इसका स्क्वायर करना है, टू का स्क्वायर फोर, रूट फाइव का स्क्वायर फाइव, फोर फाइव जा ट्वेंटी, ट्वेंटी पी स्क्वायर। कितना ज्यादा आसान था, टू का स्क्वायर फोर, रूट फाइव का स्क्वायर फाइव, फोर फाइव जा twenty p square minus fifteen four जा सिक्सटी, फिफ्टीन फोर जा सिक्सटी पी बराबर जीरो। कॉमन आ रहा है क्या कुछ? बिल्कुल आ रहा है। क्या आ रहा है? ट्वेंटी पी आ रहा है। अंदर कितना हो जाएगा? पी माइनस थ्री बराबर कितना हो जाएगा? जीरो। अरे देखो ना, twenty p into p, twenty p square, twenty p into three आपके पास कितना हो जाएगा? Sixty p. अच्छा, अब ट्वेंटी पी बराबर जीरो, ट्वेंटी पी बराबर जीरो और एक हो जाएगा पी माइनस थ्री बराबर जीरो, पी माइनस थ्री बराबर जीरो, पी की वैल्यू क्या आ जाएगी? जीरो। अब आप बताओ पी की वैल्यू जीरो मैं तो नहीं लूंगा। अब मैं क्यों नहीं, मैं क्यों ऐसा बोल रहा हूं कि मैं पी की वैल्यू जीरो नहीं लूंगा, ये आप मुझे जल्दी बताओ, कमेंट में बताओ अभी, है ना। और पी की वैल्यू सही क्या होगी? थ्री होगी। चलो मैं बता देता हूं इसका राज कि जब आपने p बराबर जीरो लिया, मान लो अगर आपने p बराबर जीरो लिया इस इक्वेशन में, तो आपके पास तो एक्स स्क्वायर ही खत्म हो गया। तो ये किस नाम का क्वाड्रेटिक, ये किस नाम का क्वाड्रेटिक बचेगा? ये तो क्वाड्रेटिक ही नहीं बचेगा ना। अगर हम लोग p की जगह पे, सुनना ध्यान से, अगर हम लोग p की जगह पे जीरो ले लेंगे तो ये भैया एक्स स्क्वायर को ही खत्म कर देगा यार।
अगर एक्स स्क्वायर को ही खत्म कर देगा तो ये किस नाम का क्वाड्रेटिक बचेगा। दूसरी बात, ये तो एक्स को भी खत्म कर डालेगा, मतलब सिर्फ बचेगा 15। हम 15 के लिए खेल रहे हैं ये सब? नहीं भाई, इतनी मेहनत मैं 15 के लिए तो नहीं कर सकता, क्योंकि 15 भी बराबर है जीरो के फिर तो। समझ रहे हो बात को? तो ऐसे ही वाले क्वेश्चन में p की वैल्यू आपके पास जीरो नहीं होगी, p की वैल्यू कितनी होगी, थ्री होगी। तो लिख देना यहां पे, so the value of p is, the value of p is कितना, तीन। P की वैल्यू कितनी हो जाएगी आपके पास, तीन हो जाएगी। और ऐसे आपने क्वेश्चन नंबर 17 कर लिया। एक बार स्क्रीनशॉट ले लो जल्दी से, स्क्रीनशॉट ले लो, मैं हट रहा हूं। ले लिया, आगे बढ़ सकते हैं, चलिए आगे बढ़ते हैं। तो आगे अब आप जैसे ही बढ़े, आगे हमारे पास आ गया क्वेश्चन नंबर 18। बोल रहा है solve the following quadratic equation for x। अब आपको x के लिए निकालना पड़ेगा। आ जाओ क्वेश्चन नंबर 18, ठीक है, x के लिए। और आपके पास इक्वेशन है ये, और आपको वो दिया है cbsE 2015 में। अब इसको करना कैसे, यही आ रहा है आपके मन में भी कि सर इसको करेंगे कैसे। तो मैंने बोला भाई हम लोग सबसे पहले इसको कैसे करेंगे, हमें इसको करना पड़ेगा क्वाड्रेटिक फॉर्मूला से। किससे? क्वाड्रेटिक फॉर्मूला से। क्वाड्रेटिक फॉर्मूला को और कौन सा फॉर्मूला बोलते हैं वो आप मुझे कमेंट में बताओ। और क्या फॉर्मूला बोलते हैं क्वाड्रेटिक फॉर्मूला को वो आप मुझे कमेंट में बताओ। मैं आपको एक हिंट देता हूं कि उसका जो दूसरा नाम है ना वो एस से शुरू होता है। किससे? एस से शुरू होता है। बस इतना हिंट दे पाऊंगा भाई मैं, इतना ज्यादा हिंट नहीं देता मैं क्योंकि। चलो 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 आगे बढ़ते हैं। अब सबसे पहले तो हमें करना क्या पड़ेगा, लिखना पड़ेगा on comparing the given equation with ax square plus bx plus c बराबर जीरो। तो अब आपके पास a b c तो ऑलरेडी है, एक काम करो इसको कैपिटल में लिख लो, ax square plus b x plus c बराबर जीरो। तो आपको a की वैल्यू कितनी आ जाएगी, फोर आ जाएगी। A कितना आ जाएगा, फोर आ जाएगा। B कितना आ जाएगा, फोर बी आ जाएगा। C कितना आ जाएगा, माइनस में ए स्क्वायर माइनस में बी स्क्वायर आ जाएगा। ये बात बिल्कुल क्लियर हो रही है, बहुत अच्छे से समझ में आ रही है। तो मैंने बोला अब हम क्या निकालेंगे, अब हम निकालेंगे डिस्क्रिमिनेंट। डिस्क्रिमिनेंट क्या हो जाता है, B square minus four A C हो जाता है। तो अब डिस्क्रिमिनेंट हम लोग क्यों निकालते हैं, अरे यार सिंपल सी बात है, ये चेक करने के लिए कि रूट्स हमारे कहीं रियल तो नहीं है, है ना। अगर नो रियल रूट्स आ जाएंगे तो हम क्यों ही निकालेंगे, अगर नो रियल रूट्स आ जाएंगे तो हम वहां पर रूट्स नहीं निकाल पाएंगे और हम क्वेश्चन को वहीं छोड़ देंगे। तो आ जाओ थोड़ा सा चेक कर लेते हैं यार दोस्त। डिस्क्रिमिनेंट जब मैंने निकालने चला तो b का स्क्वायर करना था, मतलब फोर बी का स्क्वायर, Minus four into a, four into a into c कितना है मेरे पास माइनस में, minus minus plus a square minus b square. हो गया, बहुत ज्यादा आसान जाएगा क्वेश्चन। फोर बी स्क्वायर मतलब sixteen b square minus four four जा कितना हो जाएगा सिक्सटीन, मल्टीप्लाई भी कर दोगे तो ए स्क्वायर प्लस में सिक्सटीन ए स्क्वायर और माइनस में sixteen b square. Sixteen b square से सिक्सटीन बी स्क्वायर कट गया, डिस्क्रिमिनेंट आ जाएगा सिक्सटीन ए स्क्वायर। अब मैं तो बोल रहा हूं आप ये जो स्मॉल ए है ना, इसके अंदर आप कोई भी नंबर लो। अच्छा नंबर दो ही तरीके के हो सकते हैं यार, या तो पॉजिटिव होगा या तो नेगेटिव होगा। जब आपने इसके अंदर पॉजिटिव रखा, मान के चलो टू रख दिया, तो टू का स्क्वायर फोर और सिक्सटीन फोर जा सिक्सटी फोर, मतलब एक पॉजिटिव नंबर आएगा, ठीक है। अगर आपने एक ही जगह पे कोई निगेटिव नंबर रख दिया, आपकी मर्जी आप रखो, आपने माइनस का वन रख दिया, तो माइनस का वन का स्क्वायर जब होगा तो वो तो प्लस ही हो जाएगा, तो प्लस वन और सिक्सटीन इंटू वन सिक्सटीन। आप कुछ भी कर लो यहां पर डिस्क्रिमिनेंट आपको कैसा मिलेगा, डिस्क्रिमिनेंट आपको मिलेगा हमेशा ग्रेटर देन जीरो। अगर डिस्क्रिमिनेंट भाई इतनी जिद पे अड़ा हुआ है कि वो ग्रेटर देन जीरो ही देगा, तो आपके पास यहां पर क्या होगा, दो क्या इक्वल रूट्स कि नो रियल रूट्स, या फिर क्या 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 बताओ सर। अगर डिस्क्रिमिनेंट ग्रेटर देन जीरो है तो वहां पे हमारे पास दो डिस्टिंक्ट रियल रूट्स आते हैं। क्या आते हैं, दो डिस्टिंक्ट रियल रूट्स। मतलब क्या, मतलब जो आप यहां से x की वैल्यू फाइंड करोगे ना, वो तो आएंगी दो, वो इसलिए आएंगी क्योंकि क्वाड्रेटिक है। अच्छा जो x की वैल्यू फाइंड करोगे ना दो, वो दोनों पता है कैसी आएंगी, वो दोनों अलग अलग आएंगी, और इक्वल रूट्स की कंडीशन में वो दोनों इक्वल आती हैं। बस अब हम लोग क्या करेंगे, अब हम लोग लगाएंगे क्वाड्रेटिक फॉर्मूला। आ जाओ लिखना, बाय यूजिंग क्वाड्रेटिक फॉर्मूला। तो क्वाड्रेटिक फॉर्मूला में x कैसे निकलता है, माइनस का b plus minus root of b square minus four a c whole upon में टू ए। अब एक बात समझो, b square minus four a c आपके पास कितना है, वो तो आपके पास है सिक्सटीन ए स्क्वायर। तो आप सीधा सीधा इसको d भी लिख सकते हो रूट में, या तो फिर b square minus four a c भी लिख सकते हो, कुछ भी लिख सकते हो। तो मैंने यही लिखा और फिर मैंने लिखा माइनस का b, माइनस का b मतलब माइनस का four b, okay, plus minus under root में b square minus four a c मतलब सिक्सटीन ए स्क्वायर, कितना sixteen a square whole upon two into a, two into a मतलब फोर टू जा एट।
अब आ जाओ, x की वैल्यू कितनी आ जाएगी, माइनस का फोर बी प्लस माइनस, ये कितना हो जाएगा सिक्सटीन ए हो जाएगा, अपॉन में हो जाएगा एट। अब इधर से दो चीजें आपके पास आएंगी, एक तो जब आपने इसको प्लस लिया तब क्या होगा, और एक तो जब आपने इसको माइनस लिया तब क्या होगा। तो आपके पास x देखो क्या आएगा, minus four b plus four a upon eight, कितना, तो आपने जब प्लस लिया तो ये तो हो जाएगा फोर ए प्लस का था माइनस फोर बी अपॉन में एट, फोर कॉमन निकाला तो अंदर बचा a minus b upon eight, तो फोर टू जा एट हो गया ये, ठीक है। अब आपने जब निगेटिव इसको रखा तो निगेटिव जब आपने रखा तो ये तो हो गया माइनस का फोर, है ना, समझना, माइनस का फोर बी माइनस का फोर ए, तो आपने कॉमन निकाल लिया तो अंदर बचेगा ए प्लस बी अपॉन में एट, फोर टू जा एट, तो x की वैल्यू कितनी आ जाएगी आपके पास माइनस में a plus b by two. Clear है, हो गया। एक तो आ जाएगा आपके पास a minus b by two और एक आ जाएगा माइनस में a plus b by two, हो जाएगा। आगे बढ़ सकते हैं क्या, चलो आगे बढ़ते हैं। तो इतना आसान सा क्वेश्चन आया था आपका cbse 2015 में, ये सब क्वेश्चन थे हमारे, है ना, क्लियर है। चलो अब सर आपके पास एक नया क्वेश्चन आ गया, पढ़ो पहले ध्यान से पढ़ो फिर समझते। क्वेश्चन नंबर 19 है, बोल रहा है अगर x बराबर माइनस का five is a root of the quadratic equation this and the quadratic equation this has equal roots, find the value of k। आपको ना अब यहां पर उलझन होगी, क्यों? क्योंकि आप सबसे पहले तो डर रहे हो कि यार दादा cbsE का क्वेश्चन है, cbsE का क्वेश्चन है तो क्या हुआ यार, हम कर तो लेंगे ना। समझो मैं समझाता हूं आपको। बोल रहा है अगर x बराबर माइनस फाइव, सुनना, अगर माइनस फाइव रूट है क्वाड्रेटिक इक्वेशन इसका, अगर x बराबर माइनस फाइव रूट है क्वाड्रेटिक इक्वेशन इसका, मतलब ऐसा दिमाग में कहीं ना कहीं तो आया कि भैया ये इस इक्वेशन को सेटिस्फाई करेगा। अगर ये, अगर ये इस इक्वेशन का रूट है, अगर ये इस इक्वेशन का रूट है, अगर ये इस इक्वेशन का रूट है तो वो इस इक्वेशन को सेटिस्फाई करेगा। मतलब मैं, मेरा क्या कहना, कहना है कि मैं x की जगह पे माइनस फाइव इस इक्वेशन में डालूंगा, मैं x बराबर माइनस फाइव इस इक्वेशन में डालूंगा तो मुझे p की वैल्यू यहां से मिल जाएगी, ठीक है। फिर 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 समझना, और एंड द इक्वेशन दिस, अब क्योंकि मुझे p की वैल्यू तो मिल गई है तो p की वैल्यू मेरे पास तैयार है, और इस इक्वेशन के इक्वल रूट से तो हमें k की वैल्यू निकालनी है, ये रहा आपके पास k। ये क्वेश्चन स्टेप बाय स्टेप चलेगा, आप समझो, आ जाओ। सबसे पहले, सबसे पहला काम आपको लिखना है कि अगर माइनस फाइव एक रूट है किसका, ऑफ क्वाड्रेटिक इक्वेशन, इसका two x square plus p x minus five fifteen बराबर जीरो का, तो क्या हो जाएगा? तो यार ये माइनस फाइव इस इक्वेशन को पूरा सेटिस्फाई कर रहा होगा। तो अब हम मैं क्या करूंगा, x की जगह पे माइनस का फाइव रख दूंगा, उसका square plus p into x की जगह पे माइनस फाइव माइनस फिफ्टीन बराबर कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। x की जगह पे माइनस फिफ्टीन मैंने डाल दिया, समझ गए क्या? पक्का, बढ़िया तरीके से, बस हो गया। माइनस के फाइव का square twenty five, twenty five to जा fifty, minus five p minus fifteen बराबर कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। फिफ्टीन में से फिफ्टीन को माइनस करना है, फिफ्टी में से फिफ्टीन को माइनस करना है, आपके पास हो जाएगा thirty five. Thirty five minus five p बराबर कितना, जीरो। थर्टी फाइव राइट साइड में चले आएगा तो हो जाएगा माइनस फाइव पी बराबर माइनस का थर्टी फाइव, माइनस से माइनस कट गया, बाकी सब बढ़ गया, तो आपके पास p की वैल्यू कितनी आ जाएगी, सेवन आ जाएगी। फाइव सेवन थर्टी फाइव ना यार, तो p की वैल्यू तो आपके पास आ गई। Put the value of p in this equation, और फिर इस इक्वेशन की कंडीशन है कि इस इक्वेशन के क्या है, इक्वल रूट्स हैं। तो आपके पास p की वैल्यू जैसी आपने रखी है ना, देयरफॉर p बराबर सेवन आपके पास जब आप इस इक्वेशन में रखोगे तो seven x square plus x plus k बराबर जीरो हैज इक्वल रूट्स, तो क्या हो जाएगा, तो समझेंगे, पहले इसको फर्दर सॉल्व करना पड़ेगा। कितनी हो जाएगी, seven x square plus seven x plus k बराबर जीरो। अब मुझे एक बात बताओ, अगर इस इक्वेशन के इक्वल रूट्स हैं, मतलब क्या, मतलब ये सर कि जब हम इसका डिस्क्रिमिनेंट निकालेंगे तो वो बराबर जीरो होगा। अरे यार तीन ही तो कंडीशन होती है, समझो तीन ही तो कंडीशन होती है, आप भूल नहीं जाना बार बार, आप बार बार भूल नहीं जाना। आपके पास general form of quadratic, general form of quadratic equation होता है, और वो क्या होता है, वो होता है यार भाई a x square plus b x plus c बराबर जीरो। ठीक है, अब आप क्या करोगे, अब आप सर डिस्क्रिमिनेंट निकालोगे। तो आपने डिस्क्रिमिनेंट निकाला, कैसे निकाला, b square minus four a c से निकाला।
कैसे निकाला? B square minus four A C से निकाला। अब इसकी तीन कंडीशन होती है, वो तीन कंडीशन मुझे बताओ। चलो, तो इसके बाद क्या था सर? इसके बाद सिंपल से यहां पर कितने होते हैं सर? तीन तरीके के रूट्स होते हैं सर। तीन तरीके के ऐसे होंगे कि जब हम डिस्क्रिमिनेंट निकालेंगे और मतलब b square minus four A C निकालेंगे, अगर वो डिस्क्रिमिनेंट लेस देन जीरो आ गया, क्योंकि हो सकता है यार कि डिस्क्रिमिनेंट निगेटिव आ रहा है, अगर डिस्क्रिमिनेंट निगेटिव आ गया, ऐसे लिखता हूं ताकि कंफ्यूजन नहीं हो, अगर डिस्क्रिमिनेंट निगेटिव आ गया इसका मतलब क्या है कि डिस्क्रिमिनेंट लेस देन जीरो है, और अगर डिस्क्रिमिनेंट लेस देन जीरो है तो वहां पे आपके पास कोई भी रियल रूट्स नहीं होंगे, no real roots. Okay sir, एक बात तो ये हो गई, एक बात तो ये हो गई, ठीक है। अब मान के चलो कि डिस्क्रिमिनेंट जीरो आ गया, अगर डिस्क्रिमिनेंट जीरो आ गया इसका मतलब डिस्क्रिमिनेंट जीरो आ गया, तो यहां पे आपके पास दो इक्वल रियल रूट्स होंगे, दो इक्वल रियल रूट्स होंगे, ठीक है। एक चीज और कि मान के चलो अगर डिस्क्रिमिनेंट आपका पॉजिटिव आ गया, पॉजिटिव मतलब सर डिस्क्रिमिनेंट अब आपका क्या हो जाएगा, डिस्क्रिमिनेंट हो जाएगा आपका ग्रेटर देन जीरो। तो यहां पे आपके पास कंडीशन आती है दो डिस्टिंक्ट रियल रूट्स की, काय की, दो डिस्टिंक्ट रियल रूट्स की। सिंपल है बात, बहुत ज्यादा सिंपल है। तो एक बार इसका स्क्रीनशॉट ले लो भाई जल्दी से, एक बार इसका स्क्रीनशॉट ले लो, हो गया। अब समझो बात को, ये जो इक्वेशन है बोल रहा है भैया इसके इक्वल रूट्स हैं, अगर इस इक्वेशन के इक्वल रूट्स हैं मतलब डिस्क्रिमिनेंट की कंडीशन जीरो है, तो d हमें कितना लेके चलना है, जीरो के बराबर। D zero बोल दो, समझो यहां पे आप d zero बोल दो और या तो फिर b square minus four A C is equals to zero बोल दो, भाई बात तो एक ही है ना यार, ठीक है। तो अब आगे काम कर रहे हैं, आगे हम काम कर रहे हैं। यहां पे आपके पास क्या हो जाएगा, डिस्क्रिमिनेंट जीरो के बराबर हो जाएगा, मतलब कि b square minus four A C zero के बराबर हो जाएगा। लेकिन सर आपने इधर ए बी सी क्या बोला, मैंने बोला भाई ए मैंने सेवन बोला, बी भी मैंने सेवन बोला और सी मैंने के बोला, क्योंकि A x square plus B x plus C से जब आप इसको कंपेयर करोगे तो ए की वैल्यू सेवन आ जाएगी, बी की वैल्यू सेवन आ जाएगी, सी की वैल्यू क्या आ जाएगी। डाल दो भैया इसमें, ए की वैल्यू सेवन, सेवन का square minus four into seven into k बराबर zero, forty nine minus seven four जा twenty eight k is equals to कितना हो जाएगा आपके पास, जीरो हो जाएगा। अब आप क्या करोगे, अब आप इसको राइट साइड में जैसे ही भेजोगे <clears throat> माइनस फोर्टी नाइन, माइनस से माइनस कट जाएगा, के की वैल्यू आ जाएगी फोर्टी नाइन अपॉन में कितना, ट्वेंटी एट। समझ गए बात को? तो ये बात आपको आ गई कि नहीं आ गई समझ में? एक बार जल्दी से देख लो। जब आप इसको काटोगे तो सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट, सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन, के की वैल्यू आ जाएगी सेवन बाय फोर। ठीक है, आ गया क्या समझ में? तो ऐसे ही आपका cbse 2016 का क्वेश्चन हो जाएगा खत्म। यहां से कुछ भी नहीं किया भाई हमने, माइनस फाइव इस इक्वेशन में रखा और इस इक्वेशन में रखने के बाद हमने p के लिए सॉल्व करा। कैसे किया? माइनस फाइव का square twenty five, twenty five to ज़ा fifty, minus five p minus fifteen बराबर जीरो। जब मैंने इन दोनों को माइनस किया तो चालीस, पैंतीस, थर्टी फाइव आ गया राइट साइड में, p की वैल्यू आ जाएगी फाइव सेवन ज़ा थर्टी फाइव, सेवन की वैल्यू इसमें डाल दी तो ये हो जाएगा पूरा एक इक्वेशन बन जाएगी। उसके बाद फिर मैंने डिस्क्रिमिनेंट के लिए सॉल्व किया, के की वैल्यू आ गई सेवन बाय फोर। जल्दी एक स्क्रीनशॉट लो, फिर हम लोग आगे बढ़ेंगे। ठीक है, हो गया क्या? चलो आगे बढ़ रहे हैं। अब जैसे ही आप लोग आगे बढ़े तो आगे हमारे पास क्या आ गया, लास्ट क्वेश्चन आ गया। इसको क्या बोलेंगे? इसको बोलेंगे भैया आखिरी सवाल, आखिरी सवाल। चलो तो जल्दी से एक बार देख लो क्या बोल रहा है। आपको फाइंड करना है वैल्यू p की, ठीक है, for which the one root of the quadratic equation this is six times the other. आपके पास जो एक रूट है ना क्वाड्रेटिक इक्वेशन का, वो छह गुना है अदर रूट के, ठीक है, मतलब कोई भी दो रूट को हम अल्फा और बीटा ले लेंगे। अब सुनना, बहुत अच्छा सवाल है, बहुत ज्यादा अच्छा सवाल है, बहुत मजा आएगा। आजा सॉल्व करते हैं। क्या लिखोगे कि let alpha and beta are the roots of quadratic equation, then question के हिसाब से, क्वेश्चन के हिसाब से आपको बोल रहा है कि जो एक रूट है ना, लेट से अल्फा, वो छह गुना है बीटा के। मतलब आपके पास जो अल्फा है ना वो छह गुना है बीटा की, ये आपको गिवन दिया है, ये आपको गिवन दिया है कि आपके पास one root of the quadratic equation is six times the other. तो मैंने बोल दिया भैया जो मेरा अल्फा है ना वो छह गुना है किसके, बीटा के, तो हो जाएगा भैया। अब क्या करेंगे, अब हमें बहुत ज्यादा आसानी से एक चीज पता है कि अगर आपके पास एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन है p x square minus fourteen x plus eight बराबर जीरो, तो जब आप इसको जनरल फॉर्म से कंपेयर करोगे तो आपको क्या क्या मिल जाएगा सर, एक तो मुझे ए मिल जाएगा जो कि है पी, ठीक है, एक तो मुझे बी मिल जाएगा जो कि है माइनस का फोर्टीन, ठीक है, और एक तो मुझे सी मिल जाएगा जो कि है एट। तो सिंपल सी बात है, आपको यहाँ पे क्या फाइंड करना है? Sum of roots. Therefore sum of roots बराबर alpha plus beta is equals to कितना हो जाएगा आपके पास? माइनस का बी बाय ए हो जाएगा। क्या हो जाएगा? माइनस का बी बाय ए हो जाएगा। समझना, सुनना, देखना, एक अल्फा की जगह पे तो मैं अल्फा ही रखूंगा और बीटा की जगह पे, बीटा की जगह पे मैं क्या रखूंगा? बीटा ही रखूंगा। लेकिन अल्फा की जगह पे मैं कितना रख सकता हूं? सिक्स बीटा रख सकता हूं। अल्फा की जगह पे मैं कितना रख सकता हूं? सिक्स बीटा रख सकता हूं। और बीटा की जगह पे तो मैं बीटा ही रखूंगा। माइनस का माइनस लगा दिया, बी की वैल्यू है माइनस फोर्टीन मतलब प्लस फोर्टीन अपॉन ए है मेरे पास कितना? पी। तो सिक्स बीटा और बीटा सेवन बीटा बराबर फोर्टीन अपॉन पी, सेवन टू जा फोर्टीन, तो बीटा की वैल्यू आ जाएगी टू अपॉन में पी। ये बात क्लियर हो गई कि नहीं हो गई? बहुत ज्यादा अच्छे से क्लियर हो गई सर। क्या हो गई? बहुत ही ज्यादा अच्छे से क्लियर हो गई। बीटा की वैल्यू टू बाय पी आ गई। अच्छा अब समझना, अगर बीटा की वैल्यू टू बाय पी आ गई तो अल्फा कितना आ जाएगा? देखो देखो देखो, इस बीटा की वैल्यू उठाओ और इधर डालो तो अल्फा कितना आ जाएगा सर? अल्फा आ जाएगा, देखो यहां पर निकालेंगे, अल्फा आ जाएगा टू, है ना। देखो सिक्स का सिक्स, बीटा की जगह पे टू बाय पी, तो अल्फा कितना आ जाएगा? ट्वेल्व बाय पी। अब हमारा एक औजार और बचा है, हमारा एक औजार और बचा है जिसका नाम है प्रोडक्ट ऑफ रूट्स। क्या? Product of roots. और प्रोडक्ट ऑफ रूट्स बराबर कितना हो जाता है? सी बाय ए हो जाता है, है ना। प्रोडक्ट ऑफ रूट्स में क्या होता है? अल्फा बीटा बराबर सी बाय ए। सुनना, समझना, देखना, अल्फा की जगह पे तो सिक्स बीटा रखूंगा, ठीक है, अल्फा की जगह पे मैं सिक्स बीटा रखूंगा और बीटा की जगह पे मैं टू बाय पी रखूंगा। तो मेरी बात को ऐसे समझो ध्यान से कि अल्फा की जगह पे तो चलो ठीक है, मैंने माना कि अल्फा रखूंगा, अल्फा की जगह पे मैं कितना रखूंगा? सिक्स बीटा रखूंगा, और बीटा की जगह पे तो मैं बीटा ही रखूंगा, बराबर कितना हो जाएगा? सी बाय ए हो जाएगा। क्या इतनी बात आपको बहुत अच्छे से समझ में आई? आ गई। अब बीटा का क्या हो जाएगा? स्क्वायर, और बीटा का स्क्वायर हमारे पास प्रेजेंट है, सिक्स बीटा का स्क्वायर बराबर सी बाय ए, सी की जगह पे एट और ए की जगह पे पी, सी की जगह पे एट और ए की जगह पे पी, यही है। बीटा की जगह पे आप क्या रखोगे? Two by P. Two by P का स्क्वायर मतलब कितना हो जाएगा? फोर बाय पी स्क्वायर बराबर एट अपॉन पी। पी से पी कट जाएगा, पी से पी कट जाएगा, ओके। पी जैसी राइट साइड में जाएगा तो ये हो जाएगा सिक्स इंटू फोर अपॉन में एट बराबर पी, फोर टू जा एट, टू थ्री जा सिक्स, पी की वैल्यू आ गई थ्री।
P की वैल्यू कितनी आ गई? थ्री आ गई। समझ गए क्या? तो ये हो जाएगा आपके पास क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी जो कि आया था cbse 2017 में। यहां पर हमने जितने भी क्वेश्चन करें, जितने भी क्वेश्चन करे हैं, एक एक क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, एक एक क्वेश्चन प्रीवियस ईयर क्वेश्चन था, आपने देखा होगा यहां पर ईयर मेंशन था। तो हमारे cbse का काम ही यही है भैया कि आपको ऐसा ऐसा नहीं प्रोवाइड करना कि हर कुछ हर कुछ प्रोवाइड कर दे, नहीं, आपको बढ़िया तरीके से क्वालिटी वाइज और फ्री एजुकेशन प्रोवाइड करेंगे। और देख लो भाई, cbse के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व करवा रहे हैं, और क्या चाहिए? पूरा चैप्टर सॉल्व करवाया, पूरा चैप्टर की एनसीईआरटी पूरी सॉल्व करवाई, पूरी एनसीईआरटी के साथ साथ क्वेश्चन सॉल्व करवाए, क्वेश्चन के साथ साथ मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन जो कि प्रीवियस ईयर के थे, उसके बाद मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आप देख ही रहे हो प्रीवियस ईयर के हैं, आप उठा लो भैया, यहां पर आप सर्च करो 2017 का पेपर, और 2017 के पेपर में अगर ये क्वेश्चन नहीं देखे या कोई भी जितने भी आगे क्वेश्चन थे ना 2015, 2014, 2016 जो भी थे, मैं इतना ईयर को नहीं देख रहा था, मेरे को मेरा मोटिव था यहां पर कि आपके दिमाग में ये क्वेश्चन बिठाना था, तो मेरा मोटिव तो पूरा हो गया। आप लेकिन अगर आपको देखना है ना तो आप cbse 2017 का क्वेश्चन पेपर निकालो और यहां पर देखो एक एक चीज को कि यार ये सही में क्वेश्चन आया हुआ है या फिर नहीं आया हुआ। भाई अगर ये क्वेश्चन नहीं आया होगा तो वीडियो को डिसलाइक कर देना, और अगर ये क्वेश्चन आया होगा तो वीडियो को लाइक कर देना, ठीक है? वादा कर रहे हो वीडियो को लाइक कर दोगे? ओके डन। तो बस इतना ही था। इसका स्क्रीनशॉट लेना है, लो ले लो भैया, इसका स्क्रीनशॉट ले लो। तो जैसे ही अब आपने इसका स्क्रीनशॉट ले लिया तो यहां पर हम लोगों ने बढ़िया मस्त तरीके से 11 से लेकर 20 तक के क्वेश्चन खत्म कर लिए। अब आपको I hope समझ में आ चुका होगा कि Magnet Brains का काम ही यही है कि आपको तो क्वालिटी वाइज और फ्री एजुकेशन प्रोवाइड करनी है किंडरगार्टन से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक, अगर आप लोग cbse बोर्ड इंग्लिश मीडियम से तो, क्योंकि हमारे दो तरीके के कोर्सेज हैं, एक तो इंग्लिश मीडियम और दूसरा हिंदी मीडियम। अगर आप लोग इंग्लिश मीडियम cbse बोर्ड से हैं तो आप लोगों के लिए तो यही वाला चैनल है जिसको आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं करके रखा। जल्दी जाइए सब्सक्राइब कर लीजिए। क्यों? क्योंकि आपको पता है ये चीज कि आपको ही यहां पर मिलने वाली है सिर्फ और सिर्फ क्वालिटी वाइज और फ्री एजुकेशन। अब सुनिए ध्यान से, जब आप प्लेलिस्ट के ऑप्शन में जाएंगे ना तो यहां पे आपको सारे टीचर के, सारे ही क्लासेस के, सारे ही सब्जेक्ट के, सारे ही चैप्टर के, सारे ही टॉपिक्स के भी सब टॉपिक्स के वीडियोस एकदम अरेंज्ड फॉर्मेट में मिल जाएंगे। आप कम्युनिटी के ऑप्शन में अपने नजरें जमा के रखें क्योंकि वहां पर आता है Magnet Brains का अपडेट। आप यहां पे लाइव सेशंस अटेंड कर सकते हो, आप हमारा ऐप डाउनलोड कर सकते हो, ग्रैब E-Notes के ऑप्शन में जाएंगे तो यहां से आप हमारे E-Notes अवेल कर सकते हैं, आप हमारी वेबसाइट विजिट कर सकते हैं। ये वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। आप हमें फॉलो कर सकते हो Facebook, Instagram, Twitter, Telegram, WhatsApp पे।
E-Notes या ई बुक्स अगर अवेल करने तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है। साथ ही साथ अगर आप लोग हिंदी मीडियम से हैं और सोच रहे हैं या टेंशन में है कि अब पढ़ें कहां से, तो घबराने की बिल्कुल भी बात नहीं है, क्योंकि Magnet Brains आप लोगों के लिए लेके आ गया है एक बहुत बड़ी खुशखबरी। जी हाँ, Magnet Brains Hindi medium channel, यहाँ पे आपको मिल जाता है क्लास सिक्स से लेकर क्लास ट्वेल्व तक एकदम क्वालिटी वाइज और फ्री एजुकेशन, वो भी हिंदी मीडियम में विद कवरेज। अरे with coverage Delhi board, Bihar board, UP board, MP board, Rajasthan board. हमारे कुछ और भी कोर्सेज हैं जिसका नाम है वैदिक मैथ्स क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश। तो आज के सेशन में सिर्फ इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए बाय बाय। अपना ध्यान रखें और हमेशा की तरह एक ही चीज बोलूंगा दोस्त कि पढ़ाई करते रहें, वो बहुत ज्यादा जरूरी है। Bye bye.